चलिए फटाफट अगला सवाल लेते हैं। नितिन मिश्रा इटावा उत्तर प्रदेश से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। नितिन जी नमस्कार, बताइए।
नमस्ते सर।
जी।
सर मेरे पास एक्शन कंस्ट्रक्शन के हैं, तीन सौ सात पे लिए थे, एक सौ अस्सी शेयर्स हैं।
हम्म। क्या करना चाहते हो?
तो मैं वो एक वन थाउजेंड तक होल्ड कर सकता हूँ या मुझे अभी प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए?
एक हजार का भाव होगा क्या इसका, एक्शन कंस्ट्रक्शन का, गौरव जी?
देखिए, इसका ट्रेंड काफी अच्छा है। मैं अगर इसके मल्टीपल टाइम फ्रेम्स में अगर इसको देखता हूँ तो हायर टॉप्स हायर बॉटम फिलहाल बन रहे हैं, तो स्ट्रक्चर इसमें काफी अच्छा है। आ, लेकिन ये हजार होगा कम होगा, हम लोग यहाँ से ऑलमोस्ट पचास परसेंट अपसाइड की बात कर रहे हैं, तो समय लग सकता है, लेकिन ट्रेंड इसका स्ट्रांग है। आ, काफी शार्प अपसाइड हमको देखने मिली है। अगर आप 2022 से ही देख लेंगे, पिछले एक साल में अगर देख लेंगे तो स्टॉक जो है वो तकरीबन सवा सौ, सवा दो सौ, ढाई सौ वाला आज सात सौ हो गया है, तो दुगना तिगुना स्टॉक ऑलरेडी हो चुका है। तो मेरा ये मानना होता है कि जब आपके मल्टीपल स्टॉक्स होते हैं, एटलीस्ट आपका इन्वेस्टमेंट पार्ट आप निकाल दो, फिर आप उसको राइड करते रहिए।
ओके, अच्छा, इस बीच गौरव थोड़ी और गिरावट बढ़ी है, डेढ़ सौ पॉइंट गिर गया निफ्टी, अब उन्नीस पाँच सौ अस्सी पे पहुंच गया है। नज़र हम लोग बनाए रखेंगे क्योंकि वीकनेस थोड़ी और बढ़ी है। अगला स्टॉक जिसमें सवाल पूछना चाहते हैं नासिर हुसैन, धौलपुर राजस्थान से। बताइए नासिर जी।
नमस्कार नीरज सर जी।
नमस्कार भाई, बताइए।
नमस्कार गौरव शर्मा को, गौरव जी को
जी। गौरव जी को भी नमस्कार, बताइए।
नमस्कार।
मेरा सर ये जोमेटो है, पंद्रह सौ पैंतीस शेयर।
हाँ, ओके,
ये साठ रुपए की खरीद है मेरी।
हाँ,
इसमें मैं अब क्या करूं, कल रिजल्ट भी आने वाला है।
टेंशन क्या है आपकी, ये बताओ, आप तो फायदे में बैठे हो।
टेंशन सर क्या करूं, निकल जाऊं या होल्ड करूं अभी?
अच्छा, चार अगस्त को शायद इनका एक वो कोई लॉक इन भी खत्म होने वाला है, तो कुछ शेयर होल्डर्स हो सकता है बिकवाली करे ना करे पता नहीं, लेकिन लॉक इन खत्म होगा।
अच्छा।
गौरव जी क्या करा जाए इस पे, रिजल्ट भी आना है और ये देखिए बढ़िया पच्चीस रुपए के फायदे बैठे हुए हैं।
देखिए, सिंपल सी राय है यहाँ पे, अगर इनका नजरिया शॉर्ट टर्म का है तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए। इनका नजरिया अगर मीडियम टर्म का है कि मैं तीन या चार पाँच छः महीने के लिए होल्ड करना चाहता हूँ, तो आप अपना पार्ट प्रॉफिट करके इसको राइड कीजिए। अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है कि मैं साल डेढ़ साल कम से कम इसको रख सकता हूँ, तो मेरे हिसाब से रखिए। यहाँ पे एक अच्छा डबल बॉटम बना है, नेकलाइन इसकी सेवेंटी फाइव की थी, उसके ऊपर क्लोज आ चुका है, दस रुपये ऊपर है वहां से। तो यहाँ पे जो मोमेंटम है, अगर डबल बॉटम सस्टेन होता है और सक्सेसफुल पैटर्न होती है तो स्टॉक जो है 120 125 के लेवल भी आपको दिखा सकता है। तो काफी अच्छी अपसाइड आपको यहाँ से भी देखने मिल सकती है। तो इनका जो नजरिया है, जिन जो टाइम फ्रेम के लिए प्ले करना चाहते हैं, वो हिसाब से इस पे एक एक्शन ले सकते हैं।
ओके, उसके आधार पर एक्शन ले सकते हैं। गौरव, दो मिनट रुकिएगा जरा, एक कंपनी पे चर्चा करते हैं हम लोग, थर्मैक्स पे। कंपनी ने तिमाही नतीजे पेश किए हैं, काफ़ी बढ़िया रहा, आमदनी करीब सत्रह परसेंट बढ़ गई और ऑर्डर बुक भी ग्यारह परसेंट स्वेल हुई है, मार्जिन इंप्रूवमेंट हुआ है, तो नंबर हर फ्रंट पे, हर पैरामीटर्स पे आप देखेंगे तो बेहतर दिख रहे हैं। कंपनी के एमडी सीईओ आशीष भंडारी जी हमारे साथ हैं। आशीष सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका सीएनबीसी आवाज़ पर। नंबर बेटर दिख रहे हैं और काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखा है, रॉ मटेरियल कॉस्ट नीचे आई तो मार्जिन भी और इंप्रूव हो गया है। सेगमेंटल सर, ये बताइए किस सेगमेंट से सबसे बढ़िया ग्रोथ आपको मिली है और क्या वो आगे भी सस्टेन रहेगी?
नमस्ते Bajpai ji and pleasure to be here. जैसा कि पिछली बार भी मैंने बताया था, हम अब थर्मैक्स को चार सेगमेंट्स में देखते हैं। सबसे पहला इंडस्ट्रियल इंफ्रा, जो कि प्रोजेक्ट जैसा बिजनेस है और बड़े बॉयलर्स भी हम इसमें करते हैं, जो कि बिस्पोक कस्टमाइज्ड इक्विपमेंट और सर्विसेज हैं। दूसरा हम उसे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स कहते हैं, जो कि डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू चल बिकता है। बहुत सारे इंडस्ट्रीज में ये माल जाता है, जो कि हीटिंग, कूलिंग, पोल्यूशन कंट्रोल, पानी, वेस्ट वाटर, सारे सॉल्यूशंस, स्टीम, जो कि प्रोडक्ट्स बेस्ड हैं, वो सारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में जाते हैं। तीसरा ग्रीन यूटिलिटीज, जहाँ पर हम build own operate solutions provide करते हैं, सारे जो कि ग्रीन है, मतलब biomass based build own operate, जहाँ की हम ही प्लांट डालते हैं, हम ही ऑपरेट करते हैं, बायोमास भी हम ही सोर्स करते हैं और कस्टमर सिर्फ स्टीम या इलेक्ट्रिसिटी के लिए पे करता है। और इसी में हम रिन्यूएबल एनर्जी भी करते हैं, सोलर, विंड, हाइब्रिड वगैरह सॉल्यूशंस, जहाँ पे लॉन्गर कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जो बायोमास वाले दस साल के, बाकी पच्चीस साल वाले कॉन्ट्रैक्ट्स। चौथा सेगमेंट है केमिकल्स। तो कौन से सेगमेंट्स में स्ट्रेंथ है? अभी जैसा है कि चारों ही सेगमेंट्स में स्ट्रेंथ है। जो पहला बिजनेस है इंडस्ट्रियल इंफ्रा, वहाँ थोड़ी वोलेटिलिटी है, इसलिए ऑर्डर्स उससे ज्यादा प्रॉफिट्स थोड़े ऊपर नीचे होते हैं, एंड इस क्वार्टर में बल्कि प्रॉफिट्स थोड़े डिफिकल्ट थे, इसीलिए इस सेगमेंट की प्रॉफिटेबिलिटी you know जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और जो हमारे इंटरनल एक्सपेक्टेशंस हैं उससे कम है। जो दूसरा सेगमेंट है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स, वहाँ पे हर तरीके से परफॉर्मेंस अच्छा हुआ है, ऑर्डर्स भी अच्छे हैं, रेवेन्यू भी ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी भी एक्सपेक्टेशंस पे है। ये है क्योंकि ओवरऑल इंडिया का स्ट्रेंथ अच्छा है और यहाँ पे जो हमारे ग्रीन प्रोडक्ट्स हैं उनमें हमें काफी फायदा हुआ है। इवन वाटर वेस्ट वाटर में काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। ग्रीन यूटिलिटीज अभी छोटा है, वहाँ पे लॉसेस हैं क्योंकि वहाँ पे हम बहुत इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, पर पीरियड ओवर टाइम ये बिजनेस थर्मैक्स का सबसे प्रॉफिटेबल बिजनेस आल्सो बनने का पॉइंट है। ये और केमिकल्स दोनों जैसे जैसे ये बिजनेसेस बड़े होंगे, can become big strong parts of Thermax in the future.
बिल्कुल, इस, इसका जो रन रेट है वो तो सुपर्ब है और इसी सेगमेंट में ज़्यादा ग्रोथ भी आ रही है। ये जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट वाला सर 56% इसने जंप दिखाया है, ये रन रेट आगे रहेगा, ये थोड़ा स्टेबलाइज होगा? क्योंकि हम लोग जनरली देखते हैं कि क्यू फोर एक वन ऑफ हो जाता है।
थोड़ा स्टेबलाइज होगा <laughs> नहीं नहीं, वन ऑफ नहीं है।
जी
प्रॉफिटेबिलिटी और ग्रोथ दोनों रहेंगे। ऑफ कोर्स 56% नहीं होगा। लास्ट ईयर जैसा कि आपको याद है, जो कमोडिटी प्राइसेस थी उनमें बहुत वोलेटिलिटी थी। स्टील प्राइसेस स्पेशली काफी ऊपर गए थे और एक साल पहले करीब थोड़ा स्टेबलाइज होने लगे थे। ये जो हमारा इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स बिजनेस है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू सेल वगैरह होता है, रिलेटिवली शॉर्टर साइकिल है, पर यहाँ पर कमोडिटी प्राइसेस का ज्यादा इम्पैक्ट होता है क्योंकि हम ऑर्डर ले लेते हैं और फिर कमोडिटी प्राइसेस जो बढ़ रहे थे वहाँ पे थोड़ा प्रॉफिटेबिलिटी का इम्पैक्ट था। पिछले नौ महीनों में कमोडिटी प्राइसेस स्टेबल हैं और वो हम इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स की प्रॉफिटेबिलिटी में भी देख पा रहे हैं। तो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट स्टेबल रहेंगे, ऑर्डर्स भी अच्छे हैं, सर्विसेज भी ठीक-ठाक कर रहे हैं हम, काफी डिजिटल सॉल्यूशंस भी इसमें ला रहे हैं, तो यहाँ पे स्ट्रेंथ रहेगी। Of course 56% is not sustainable, but good double digit growth is of course doable.
अच्छा आशीष सर, ये बताइए कि अभी कमोडिटी प्राइसेस स्टेबलाइज हो गए, लेकिन ये थोड़ा सा चीन वीन की वजह से या डॉलर की वीकनेस से एक अपटिक देखने को मिला है कमोडिटीज में, कोई चिंता आप लोगों को लग रही है आगे कि अभी चूँकि मार्जिन इंप्रूव इसलिए हुए थे कि रॉ मटेरियल काफ़ी नीचे आ गए थे, अब कोई, कोई आपको ऐसा कुछ दिख रहा है डर वर कि नहीं नॉर्मल है?
देखिए, हमें रॉ मटेरियल ऊपर या नीचे से ज्यादा फर्क इससे पड़ता है कि चेंज बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, और उस मामले से जो पिछले नौ महीने हैं हैव बीन स्टेबल, या तो ऊपर भी संभाल लेंगे, नीचे भी संभाल लेंगे। जो ऊपर नीचे बहुत ज्यादा होता है उससे प्रॉब्लम होती है। तो मैं देखूँ, मेरे हिसाब से रिलेटिवली स्टेबल ही है मार्केट। एक जो छोटा सा कंसर्न है, जो कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में नहीं, जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उसमें थोड़ा ज्यादा कंसर्न है। आप कह रहे थे जो चीन का इक्विपमेंट वगैरह है, हम देख रहे हैं कि बड़े प्रोजेक्ट्स में थोड़ा चाइनीज कंपनीज जो कि स्टील नहीं डंप कर पा रही हैं सारे ग्रेड्स के, कुछ ग्रेड्स में ऑफ कोर्स स्टील भी उनका इंडिया में आता है, वो जो बॉयलर्स वगैरह हैं, स्पेशली सीमेंट इंडस्ट्री के लिए, वहाँ पे वो इंडिया के प्रोजेक्ट्स में काफी एक्टिव हो गए हैं वापस। ये एक नई चीज पिछले तीन चार महीने में देखने को मिल रही है।
इस पे पहले तो बड़ा सख्ती थी या नहीं होता था, अभी ये ढील दे दी गई क्या, छूट मिल गई कि चलो आओ डंप करो इधर, ऐसा कुछ हो रहा है क्या?
देखिए, वहाँ की इकोनॉमी जैसे थोड़ी स्लो डाउन में जाती है तो ऑफ कोर्स वो भी चाइनीज कंपनीज भी देख रही हैं कि कहाँ पे ग्रोथ हो रही है, इंडिया में ग्रोथ हो रही है, और अगर वो स्टील नहीं डंप कर सकते तो स्टील के जो प्रोडक्ट्स बनते हैं और जो एडजेसेंसीज होती हैं उन पे डेफिनेटली ध्यान जाता होगा। तो you know it's ये इंडस्ट्री के लिए जो
ये, ये मतलब एक कॉम्पिटिटिव प्राइस पे डंपिंग टाइप का कर रहे हैं या नॉर्मल बिजनेस में है ये?
<laughs> कहना बहुत मुश्किल है दूर से कि क्या होता है। हमें ऑफ कोर्स लगता है कि अनफेयर है क्योंकि आ, उनके डोमेस्टिक स्टील प्राइसेस इंडिया से काफी लोअर हैं एंड उनको गवर्नमेंट सपोर्ट भी मिलता है एक्सपोर्ट्स के लिए।
हम्म।
तो हम भी अगर गवर्नमेंट से डिस्कस कर रहे हैं कि प्रोटेक्शन नहीं चाहते हैं बिल्कुल भी, बट प्लेइंग फील्ड लेवल होना चाहिए। जैसे हमारे कंपनीज को आईबीआर और सारे सर्टिफिकेशंस और वो सब देखने होते हैं, चाइनीज इक्विपमेंट के लिए भी वही स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, वो आस्क है।
मैं सर ये बात एकदम अंडरलाइन कर रहा हूँ, इसीलिए अगर सरकार डीजीएफटी के लोग इसको देख सुन रहे हैं उस शो को, तो वो इस पे काम करें। भाई हमारी घरेलू कंपनियों के लिए दिक्कत नहीं होनी चाहिए, एक फेयर बिजनेस प्रैक्टिस हमेशा हम प्रमोट करते हैं। तो अगर वहाँ स्टील की कीमतें कम है, सरकारी सपोर्ट, और आजकल तो उनकी इकोनॉमी को और ज़्यादा गवर्नमेंट सपोर्ट की बातें चल रही हैं कि स्टिमुलस लाएंगे, तब शायद अनफेयर ट्रेड होगा।
बिल्कुल
तो गवर्नमेंट को इस दिशा में कम से कम काम करना चाहिए, देखना चाहिए।
बिल्कुल।
सर एक, एक सवाल और, आज सुबह खबर आई है फिच विच ने कुछ रेटिंग डाउनग्रेड करी यूएस के, ऐसी खबरें जब आप लोग सुनते हैं तो क्या रिएक्शन होता है आपका?
सॉरी, एक और बार कहेंगे किसका रेटिंग डाउनग्रेड?
फिच ने यूएस की रेटिंग डाउन की, सॉवरेन डेट रेटिंग एक नॉच नीचे कर दी, तो ऐसी खबरें आप लोग भी सुनते होंगे ना, तो कैसा रिएक्शन क्या होता, कुछ कैसा सोचते हैं?
अच्छा, वेरी वेरी अनयूजुअल पहला रिएक्शन, और मुझे पता नहीं था। आज सुबह से uh, हमारा फोकस, क्योंकि कल रिजल्ट्स आए थे, सिर्फ एनालिस्ट डिस्कशंस और मीडिया से बात करने में है, तो ये मैंने देखा नहीं था। अगर ये हुआ है तो बहुत ही मेजर पॉइंट है। रेटिंग डाउनग्रेड यूएस के लिए इज बहुत ही सब्सटैंशियल। एंड अभी जो लार्जर डॉलर मूव्स हो रहे हैं, जो कि डॉलर भी जो कि ग्लोबल करेंसी है, एंड मोस्ट हमारे लिए तो for the foreseeable future dollar is the global currency, पर इन सब पे जो साइड्स में जो मूव्स हो रहे हैं बहुत इंटरेस्टिंग है। एक इंस्टेंट रिएक्शन कहना मुश्किल है, but I will read on this and go much deeper, but very surprising अगर रेटिंग डाउनग्रेड हुआ है यूएस का तो।
उन्होंने क्या किया, फिच ने ट्रिपल ए को घटा के डबल ए प्लस कर दिया और उनका कहना है कि जो बहुत ज़्यादा डेट ओवरशूट हो गया वो चिंता का कारण है और उनकी जो पॉलिसी गवर्नेंस है उसमें भी कंसर्न्स है, इसके लिए उन्होंने एक नॉच डाउनग्रेड कर दिया है।
जी
आशीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया और शुभकामनाएं आपको अगले क्वार्टर के लिए।
नमस्ते, थैंक यू.
जी। तो Thermax one of the leading capital goods company और बहुत ही शानदार नतीजे कंपनी ने पेश किए। जो इनका मेन सेगमेंट है उसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है, मार्जिन इंप्रूवमेंट हुआ और जैसा कि आशीष बता रहे थे कि अगर कमोडिटी प्राइसेस बहुत ज़्यादा अप डाउन नहीं होता ना तो स्टेबलाइज रहते हैं और उनको इससे दिक्कत नहीं होती। तीन परसेंट करीब ऊपर है पच्चीस सौ इक्यानवे पे। गौरव जी के पास चलिए तुरंत। गौरव जी, थर्मैक्स पे क्या राय बन रही है आपकी?
स्टॉक है और शॉर्ट टर्म में मैं इस पे उतना फोकस नहीं रखता हूँ बिकॉज ना उतनी वॉल्यूम पार्टिसिपेशन मिलता है और ना इस पे उतना मूवमेंट आता है कंपेयर टू एल जैसे में। लेकिन अगर किसी का नजरिया दो तीन साल का है तो ये बिल्कुल यहाँ पे भी ले सकते हैं, थोड़ा करेक्शन अगर आता है तो वहाँ पे भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो हजार सात से एक राइजिंग ट्रेंड लाइन का एक ब्रेकआउट हुआ था, मल्टी ईयर ब्रेकआउट, आप समझ लीजिए कि सोलह सत्रह साल का ब्रेकआउट था, पंद्रह साल का सॉरी, और वहाँ पे रिटेस्ट करके अगर आप देखें तो वापस ऊपर गया है। तो यहाँ पे काफी तगड़े अपमूव्स आपको देखने मिल सकते हैं। मल्टी ईयर अपट्रेंड में है स्टॉक ये, तो मुझे यहाँ पे काफी कन्विक्शन है और हमारे टॉप रिकमेंडेशन में भी रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। जैसे मैंने आपसे कहा कि शॉर्ट टर्म में हम इसको बिल्कुल प्ले नहीं कर रहे हैं, वो मैं नहीं पकड़ पा रहा हूँ बिकॉज स्विंग्स काफी वाइल्ड है, बट लॉन्ग टर्म के लिए I am very bullish on this.
Okay, Dharmveer ji हमारे साथ जुड़े हैं पटना से। धर्मवीर जी बताइए सवाल सर।
सर मेरे पास टाइटन का चालीस शेयर है, रेट हो गया है सबका नौ सौ रुपये खरीद, दो हज़ार अठारह और दो हज़ार बीस में लिए हैं।
तो भैया इतना पैसा बन गया, क्या करेंगे इतनी धनराशि का आप?
अभी तो आज के डेट में फिर हम बीस शेयर ले लिए तीन हज़ार के लगभग रेट में, उनतीस सौ नब्बे में आज फिर बीस ले लिए।
फिर ले लिए आज का है लिए?
अब नीचे जाता ही नहीं है तो करेंगे क्या?
अब तो ऐसा क्या है कि इससे मोहब्बत हो गई क्या कि यही लेना है?
और भी शेयर है मेरे पास, लेकिन इतना अच्छा रिटर्न कोई नहीं दे रहा है, इसलिए इससे मोहब्बत ही समझ लीजिए लॉन्ग टाइम के लिए।
ओके, धर्मवीर जी को प्यार हो गया है, टाइटन होना भी चाहिए वैसे हमको। अगर आप शादीशुदा होंगे तो आपकी पत्नी को तो पक्का होगा, आप ये पैसा कमा के सोना खरीदेगा। <laughs> गौरव जी बताइए, एक तो इन्होंने बहुत अच्छा ट्रेड लिया, नौ सौ रुपये में खरीदा, जबरदस्त मुनाफे में। अब इन्होंने दोबारा अभी लिया है उनतीस सौ रुपये में, क्या लग रहा है आपको, रखना चाहिए इनको, बने रहना चाहिए?
नहीं देखिए काफी अच्छे दाम पे लिया है, होल्ड किया, उनको मौका मिला बाय करने के लिए। अदरवाइज हमारे घर वाले तो बोले कि टाइटन अच्छा लगा तो आप जैसे आपने कहा प्रोडक्ट ही खरीद लेंगे, शेयर में क्या रखा है। अ, लेकिन अ, मैं कहूँगा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, अप ट्रेंड काफी स्ट्रॉन्ग है। इनका नजरिया अगर अ, जैसे उन्होंने काफी होल्ड किया है तो मैं अज्यूम करूँगा तीन चार साल का नजरिया है, तो यहाँ पे बिल्कुल बने रहिए, कोई करेक्शन इसमें आपको देखने मिल नहीं रहा है। एक मंथली चार्ट पे ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने मिला, उसके कंफर्टेबली ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो अब देखिए छोटे मोटे स्विंग्स आपको आते रहेंगे, इमीडिएट टर्म्स में पाँच सात परसेंट करेक्शन आ गया तो अलग बात है, बट बड़ा फॉल यहाँ से फिलहाल लग नहीं रहा। मुझे लग रहा है कि एक अच्छे मोमेंट आपको यहाँ से देखने मिल सकते हैं।
ओके धर्मवीर जी, चिंता मत करिएगा, इसके रिजल्ट भी आने, कोई तनाव की बात नहीं। कंपनी बहुत स्ट्रांग है, बहुत ही बढ़िया कंपनी। नतीजे कैसे भी आए मुझे नहीं पता, आप देखते कैसे आते हैं, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। गौरव सर, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए और सब दर्शकों की मदद करने के लिए।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।